नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। दोस्तों, सक्षम योजना जब से बनाई गई थी नवंबर 2016 से, तब से उसका मुख्य उद्देश्य यही रहा था कि बेरोजगारों को काम दिया जाए और थोड़ा बहुत उनको आर्थिक सहायता भी मिल सके भत्ते के रूप में। लेकिन दोस्तों, वो जो सक्षम योजना है एक शोषण का जो है जरिया बन चुकी है। आप लोगों को पता है ऑफिसों में, सरकारी दफ्तरों में बैठे हुए अधिकारी कर्मचारी हैं किस तरह से सक्षम युवाओं का शोषण करते हैं। एक तो उनको समय पर वेतन नहीं मिल पाता है, या फिर 100 घंटे से ज़्यादा काम करवाया जाता है, उनके साथ अभद्र व्यवहार किया जाता है। बहुत सारे सक्षम युवाओं को तो काम भी नहीं मिल पाता। तो कुछ इस तरह की खबर यहाँ पर यमुनानगर भास्कर से आई हुई है, देख लीजिए। सक्षम कर्मचारियों ने बीडीपीओ कार्यालय जो ऑफिस की महिला कर्मी पर लगाया अभद्रता का आरोप। तो आप लोगों को पता है बहुत सारे ऑफिसों में ऐसे ऐसे अधिकारी मिल जाते हैं, कर्मचारी, जो सक्षम युवाओं के साथ अभद्र व्यवहार करते हैं। तो इसी की शिकायत लेकर यहाँ पर जो है सक्षम युवा पहुंचे हुए हैं। देख लीजिए, बीडीपीओ कार्यालय में कार्यरत सक्षम युवाओं ने आरोप लगाया है कि ऑफिस में तैनात महिला कर्मचारी पर गलत व्यवहार करने के आरोप लगाया गया है। इसको लेकर डीसी को शिकायत दी गई है। यहाँ पर बताया गया सक्षम युवाओं ने उन्होंने फील्ड का कार्य दिया जाता है उन्हें और जिससे वे समय पर पूरा करने का प्रयास करते हैं। इसके बाद भी उनके साथ अभद्र भाषा का इस्तेमाल किया जाता है। तो ऐसे अधिकारी के खिलाफ जरूर एक्शन लेना चाहिए। सभी सक्षम साथियों को एक साथ मिलकर डीसी साहब के साथ भी गए हैं, पास गए हैं तो अच्छी बात है। अगर यहाँ पर भी बात ना बने तो उससे आगे भी जाना चाहिए। एक बार बात ना बने तो दो बार जाए, तीन बार जाए, लेकिन ऐसे अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई जरूर करवा कर माने। उनका शोषण किया जाता है, आप लोगों को पता है। उन्होंने इसकी जो शिकायत बीडीपीओ को भी की है, लेकिन सुनवाई नहीं हुई। तो आप लोगों को पता होना चाहिए, हमेशा जो एक अधिकारी है वो हमेशा अपने सीनियर, अपने जूनियर जो अधिकारी है उसके फेवर में ही बात करते हैं मोस्टली। तो अगर वहाँ पर काम ना चले तो हमेशा आगे की तरफ कदम बढ़ाना चाहिए, हार मानकर बैठ नहीं जाना चाहिए। इसके खिलाफ जरूर कार्रवाई होनी चाहिए जो इस तरह का अभद्र व्यवहार करते हैं। तो यहाँ पर लेकिन सुनवाई नहीं होने से जिसने उन्हें शिकायत डीसी को देनी पड़ी। इसके जो साथ हैं यहाँ पर भीम आर्मी के सदस्य भी आए हुए थे। उनका कहना है कि वे सक्षम कर्मचारियों के साथ हैं, अगर उनके साथ गलत होता है तो प्रदर्शन किया जाएगा। मौके पर भीम आर्मी जिला अध्यक्ष यहाँ पर बताया गया है प्रदीप गौतम जी और दूसरे साथी जो यहाँ पर आए हुए थे। तो एक आवाज़ उठाना अच्छी बात है दोस्तों अपने अधिकारों के लिए। जब से ये योजना बनी है दोस्तों नवंबर 2016 से, तब से लेकर आज तक इसमें कोई भी वृद्धि नहीं की गई है और काम ज़्यादा करवाया जाता है। सबसे बड़ी समस्या जिसमें होती है समय पर सैलरी नहीं आना, काम ज़्यादा करवा कर भी, दूर दूर काम करवा कर भी समय पर सैलरी नहीं देती है सरकार। तो इसके खिलाफ आवाज़ उठाने की जरूरत है। तो यहाँ पर आवाज़ उठाई साथियों ने, दूसरे साथियों को भी इनका साथ देना चाहिए, जो कि एक बहुत ही सराहनीय कदम है आवाज़ उठाना अपने हकों के लिए। तो एक छोटी सी अपडेट आप लोगों ने थी। अगर आप भी चाहते हैं हरियाणा में एजुकेशन से रिलेटेड सक्षम योजना से संबंधित सभी प्रकार की जानकारी समय पर पाना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you very much.